स्वास्थ्य पत्रिका Hamari Sehat के सभी श्रोताओं का कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत। स्वीकार करें शालिनी मित्तल का नमस्कार। श्रोताओं, विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस हर साल सितंबर के दूसरे शनिवार को जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। आज आप सुनेंगे इसी विषय पर भेंटवार्ता। विशेषज्ञ होंगे doctor Piyush Ranjan, professor, department of medicine, Akhil Bharatiya Ayurvigyan Sansthan, AIIMS, New Delhi. पर इस कार्यक्रम से पहले सुनते हैं एक भेंटवार्ता Dr. Amit Bhasin से ली गई। आप डर्मेटोलॉजिस्ट और कॉस्मेटोलॉजिस्ट हैं। हमारा विषय है आज का नवीनतम तकनीकों से सौंदर्य वृद्धि। आपसे बात कर रही हैं शालिनी मित्तल। हम अपने कार्यक्रम में लेकर आते हैं आपके लिए बहुत सारी जानकारी स्वास्थ्य से संबंधित, और आज भी ऐसा ही कुछ है। जी हाँ, स्किन एंड हेयर, हमारी त्वचा और हमारे बाल हमारी ब्यूटी को बढ़ाते हैं, हमारी सुंदरता में चार चांद लगाते हैं। लेकिन ये सुंदरता कैसे और एनहेंस की जा सकती है, तो यही सब जानकारी समेटता है हमारा आज का कार्यक्रम, जिसमें हमारे साथ हमारे एक्सपर्ट हैं Dr. Amit Bhasin. आप एक डर्मेटोलॉजिस्ट एंड कॉस्मेटोलॉजिस्ट हैं और हम उनसे बात करेंगे कैसे हम अपनी त्वचा और अपने बालों को और खूबसूरत बना सकते हैं, कौन कौन से तरीके अवेलेबल हैं जिनसे ये किया जा सकता है। तो सबसे पहले स्वागत करते हैं डॉक्टर अमित, आपका बहुत बहुत स्वागत है आकाशवाणी के स्टूडियोज में।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much.
ऐसा कोई इंसान ही नहीं होगा ये जो ये ना चाहे कि मैं सुंदर दिखूं, है ना।
हाँ जी, हाँ जी।
सुंदर दिखना हर कोई चाहता है, पर एक लिमिटेशन होती है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो हम आपके माध्यम से ये जानना चाहेंगे कि क्या क्या समस्याएं हो सकती हैं।
हम्म।
पहले स्किन की बात करते हैं, त्वचा में क्या क्या समस्याएं हो सकती हैं अगर स्किन एजिंग हो तब, या एक नॉर्मल स्किन हो।
हाँ जी। हम्म। ठीक है, एजिंग एक बहुत ही नॉर्मल प्रोसेस है जो सबके साथ होना है।
जी।
एंड आजकल जो कॉस्मेटोलॉजी जो इतना फेमस हो रहा है क्योंकि ये एंटी एजिंग के लिए कई सारी नई चीज़ें हैं जो आज हमारे साथ हैं और जो हम कर रहे हैं।
हम्म
एंड अगर हम नॉर्मल स्किन की बात करें, नॉर्मल स्किन में जो सबसे ज़्यादा, जो सबसे कॉमनली कंडीशन देखी जाती है इंडिया में स्किन में, वो है पिगमेंटेशन।
हम्म
स्पेशली फीमेल्स में जो डार्क पैच होता है, जिसको मेलाज्मा कोलाज्मा शब्दों से भी जाना जाता है। सो ये पिगमेंटेशन सबसे कॉमनली देखी जाती है स्किन पे। एंड उसके लिए देखिए पूरा इलाज तो नहीं है, बट हम अप टू 90 से 95% तक हमने रिजल्ट अचीव करा है। एंड इसके जो सबसे जो प्रमुख कारण है जिसकी वजह से पिगमेंटेशन इतना ज़्यादा है यहाँ पे, क्योंकि अवेयरनेस नहीं है इतनी। सबसे पहली चीज़ जैसे सनस्क्रीन एप्लीकेशन की ही अवेयरनेस नहीं है। जब भी हम, जैसे मेरे पास 15 साल से जितने पेशेंट्स आ रहे हैं, जब भी मैं सनस्क्रीन के बारे में बोलता हूँ, पहली चीज़ बोलते हैं कि मैं तो घर पे हूँ, क्या ज़रूरत है लगाने की। So we don't know the importance of sunscreen. Second, हमें सनस्क्रीन लगाना कैसे है वो भी नहीं पता है, तो उसके बारे में। एंड इसके और भी बहुत कारण हैं, जैसे जेनेटिक हो सकता है, रॉन्ग एप्लीकेशन ऑफ मेकअप लगाने का, कुछ केमिकल्स लोग अपने घर पे ही ट्रीटमेंट या सैलॉन पे ट्रीटमेंट करा लेते हैं डॉक्टर के पास जाने की जगह। फिर हार्मोनल बहुत कॉमन रीज़न है जिसकी वजह से तभी हम लोग को प्रेगनेंसी के बाद पिगमेंटेशन स्टार्ट हो जाता है एंड वो वहाँ से रहता है। सो अगर थोड़ी सी नॉलेज है एंड प्रॉपर डॉक्टर के पास जा रहे हैं तो ये कंडीशन का हम लोग उपाय कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, बहुत अच्छी बात आपने ये बोली कि अवेयरनेस अगर होती है तो हम उसको कर सकते हैं।
यस
अवेयरनेस की कमी के कारण कई बार ऐसा होता है कि अच्छी त्वचा भी जो होती है वो भी हम गंवा देते हैं।
यस, हाँ जी,
तो ये बताइए कि जैसे एक आपने बताया एजिंग स्किन में पिगमेंटेशन होता है, तो क्या बच्चों में और यंगस्टर्स में, टीनेजर्स में भी ये समस्या है क्या?
यस, हाँ जी, हाँ जी। सी, टीनेजर्स में पिगमेंटेशन होता है, बट वो एक्चुअली क्योंकि टीनेजर में सबसे कॉमन इशू एक्ने होता है एंड उसमें ये डायरेक्टली ये वाला पिगमेंटेशन नहीं होता पैच वाला, उसमें एक्ने के नीचे जिसको पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपर पिगमेंटेशन बोलते हैं वो बहुत देखा गया है।
हम्म हम्म
और उसका रीज़न भी यही है क्योंकि वहाँ पे भी अवेयरनेस नहीं है, क्योंकि एक्ने जब भी आता है लोग क्या करते हैं, घर पे उसको छीलते हैं या नोचने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से वो या तो पिगमेंटेशन या स्कार में बदल जाता है।
हम्म।
तो उससे रिलेटेड पिगमेंटेशन देखी गई है। ये जो पिगमेंटेशन पैच है वो यंगस्टर्स में नहीं देखा जाता है।
ओके, तो ये एक्ने जो आपने बताया और ये बहुत कॉमन है, यंगस्टर्स में होता है, तो इसका क्या ट्रीटमेंट अवेलेबल है?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, इसको पिंपल, इसके बहुत सारे ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं आज की डेट में, जैसे कि बट ये डॉक्टर के अंडर ही डर्माटोलॉजिस्ट की क्लिनिक में कराए, सैलॉन में ना कराए, क्योंकि वहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग केमिकल्स यूज़ कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
बट केमिकल्स का राइट उपयोग और कौन सा केमिकल यूज़ करना है, वो केमिकल पील से इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो सकता है। तो जो चार सबसे कॉमन केमिकल जो यूज़ होते हैं, जैसे lactic acid, mandelic acid, salicylic acid and glycolic acid.
Okay.
तो ये एसिड का ट्रीटमेंट है। फिर कई सारे लेज़र्स हैं, क्योंकि एक्ने के बाद स्कार्स बन जाते हैं, उन स्कार्स को ट्रीट करने के लिए हमारे पास कई सारे लेज़र्स हैं। जैसे अगर डाउन टाइम जो समय होता है लेज़र के बाद, अगर जिसमें चेहरा थोड़ा काला पड़ता है या क्रस्टिंग होती है, अगर उसके लिए टाइम है तो CO2 एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। अदरवाइज़ बिना डाउन टाइम के भी कई सारे लेज़र हैं, जैसे क्लियर स्किन, अर्बियम याग, इस टाइप के कई सारे लेज़र्स हैं। एंड मुझसे अक्सर पेशेंट पूछते हैं ये होता क्यों है, एक्ने क्यों होता है।
हम्म
तो एक्चुअली क्या होता है कि जैसे हमारे पूरे बॉडी में हर एक हेयर फॉलिकल है, हर हेयर फॉलिकल के साथ एक सिबेशियस ग्लैंड होता है जो सीबम प्रोड्यूस करता है, जो ऑयल जो स्किन को
हम्म हम्म
ल्यूब्रिकेंट के लिए। सो फिर वो ऑयल की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो जो हमारे पोर्स हैं वो क्लॉग हो जाते हैं और इसी तरह एक्ने की शुरुआत होती है। एक्ने एक प्लियोमॉर्फिक कंडीशन है जिसमें कई टाइप के लेजन देखे जाते हैं, black head, white head, papule, pustule, nodule, cyst और कई सारी ग्रेडिंग होती है।
हम्म।
सो अकॉर्डिंग टू वही देखते हुए हम डिफरेंट इलाज करते हैं पेशेंट्स का।
जी जी। और डॉक्टर साहब, जैसे आपने बोला यंगस्टर्स को ये बहुत कॉमन समस्या है।
हाँ जी, देखिए पहली चीज़ तो इसमें अवेयरनेस ये होनी चाहिए कि एक्ने सबको होना है और सबकी अलग एज है। मोस्टली ये एडोलेसेंस, टीनेजर में देखा जाता है, बट ये अडल्ट भी 40 साल 45 साल के लोगों तक को एक्ने होते हैं।
जी।
जी
कुछ यंगस्टर्स वो इतना डिप्रेशन में चले जाते हैं, मतलब वो उनका कॉन्फिडेंस ही लूज हो जाता है, उन्हें लगता है कि घर से बाहर निकलना या सोशलाइज करना भी वो बंद कर देते हैं, तो वो इस तरह से उनको इम्पैक्ट करता है।
हाँ जी, बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी। और एक प्रॉपर काउंसलिंग करनी है बच्चे की कि बताना है ये एक नॉर्मल कंडीशन है जो हर बच्चे को होनी है।
जी। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे हमने स्किन की बात की, आपने बताया, इसी तरह से बालों की बात है।
हाँ जी, हाँ जी,
बाल जैसे बहुत सुंदर, लंबे, घने, काले, लहराते हुए बाल वो दिखाए जाते हैं पिक्चर्स में, एक सुंदरता का प्रतीक माना जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हम्म
लेकिन लोग अपने को जब कंपेयर करते हैं तो उन्हें लगता है अरे हमारे तो नहीं है। तो क्या सच में जो वो स्क्रीन पे देखते हैं, क्या वैसे बाल रियल में हो सकते हैं या वो सब <laughs> आर्टिफिशियल होता है?
हम्म हम्म। सी, बालों का जो लूज होना है एजिंग के साथ वो नॉर्मल प्रोसेस है, ठीक है।
हम्म हम्म
एंड जो नॉर्मल मेल पैटर्न एलोपेशिया या फीमेल पैटर्न एलोपेशिया है उसकी ग्रेडिंग होती है, कुछ की डिफरेंट एज में डिफरेंट जाते हैं।
हम्म। जी जी।
बट डेफिनेटली आज की डेट में हमारे पास कई सारे ट्रीटमेंट हैं जो बालों को वापस ला सकते हैं। एंड इवन हमारा एक सॉल्ट है, वो स्ट्रॉन्ग सॉल्ट है, बट उसको ईजीली स्प्रे करके रात को उससे बाल लाए जा सकते हैं।
हम्म हम्म।
एंड कई सारे ट्रीटमेंट है जो बालों का टेक्सचर चेंज कर देते हैं, बालों की क्वालिटी चेंज कर देते हैं।
अच्छा।
जो आजकल सबसे जो फेमस ट्रीटमेंट है उसका नाम पीआरपी है, जो लोग कराते हैं।
हम्म हम्म।
पीआरपी के बारे में मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा।
जी बिल्कुल। जी।
पीआरपी प्लेटलेट रिच प्लाज्मा होता है। जैसे हमारा खून होता है उसमें 4 कंपोनेंट होते हैं, RBC, WBC, platelet and plasma.
हम्म। ji. हम्म
तो हम उससे प्लेटलेट को एक्सट्रैक्ट कर देते हैं सेंट्रीफ्यूज मशीन में, टेम्परेचर कंट्रोल करके, टाइम कंट्रोल करके, स्पीड कंट्रोल करके, एंड वो ग्रोथ फैक्टर्स हम दोबारा इंजेक्ट कर देते हैं स्कैल्प में।
हम्म हम्म हम्म।
लोग ये सुनने में बहुत लगता है कि सर पे सुइयां लगेंगी, बट मैं ये बताना चाहूँगा जो एक्चुअली जो पेशेंट्स पे पेन फील करते हैं वो सिर्फ पहले प्रिक का फील करते हैं जिसमें ब्लड लिया जाता है, क्योंकि बाकी टाइम जब तक हम सेपरेट कर रहे होते हैं हम सर पे एनेस्थीसिया लगा देते हैं, टॉपिकल नमिंग क्रीम, उससे एंड इंसुलिन सिरिंज यूज़ करते हैं।
जी जी जी। हम्म।
तो पेशेंट को हार्डली 5 मिनट में प्रोसीजर खत्म हो जाता है, less than 5 minutes.
अच्छा।
It's so quick, patient को it's very comfortable procedure, very mild discomfort I would say, थोड़ा सा he.
hmm. And what are the side effects?
सी, ये बहुत सेफ प्रोसीजर है। सी, अगर अच्छे तरीके से पूरी स्टेरिलिटी का ध्यान नहीं रखा तो इन्फेक्शन के चांसेस हैं, बट आप अगर प्रॉपर जगह से करा रहे हैं तब they aren't any, because लोग इसलिए भी कराना चाहते हैं, कई लोग बाहर की कोई चीज़ अपनी बॉडी में नहीं डाल रहे हैं, ये आप ही की बॉडी से लेके हम आप ही की बॉडी में डाल रहे हैं, तो ये बहुत ही सेफ प्रोसीजर माना जाता है।
ओके,
एंड PRP सिर्फ बालों पे नहीं कराया जाता है, PRP लोग चेहरे पे कराते हैं, स्कार्स पे कराते हैं, क्योंकि उसमें इतने सारे ग्रोथ फैक्टर्स हैं, तो वो हीलिंग के लिए। लोगों को ये लगता है कि PRP face में कराएंगे तो क्या बाल उग जाएंगे, ऐसा नहीं है, ये बाल उगाता नहीं है, सिर्फ ग्रोथ फैक्टर्स वहाँ पे हम डाल रहे हैं।
मतलब बॉडी में ही ऐसा एनहेंसमेंट हो जाता है कि ग्रोथ हो जाए बालों की।
या जिस एरिया में डालेंगे, अगर हम जैसे स्कार के नीचे डालते हैं तो स्कार हील करने लगता है, फेस में डालते हैं तो फेस एंटी एजिंग करने लगता है, अंडर आई में पफीनेस कम करने लगता है।
अच्छा।
It is a beautiful procedure, corrective procedure है।
Corrective procedure हो जाता है। ओके, तो डॉक्टर साहब, जैसे आपने बताया कि जहाँ भी यूज़ करा उसका ये PRP एक आपने बताया, और भी इस तरह के बहुत सारे ट्रीटमेंट होंगे, पर ये कैसे कोई डिसाइड करे कि मुझे कौन सा ट्रीटमेंट कराना चाहिए?
हाँ जी। हाँ जी।
ये क्या कोई अपने आप से डिसाइड कर सकता है?
बहुत अच्छा सवाल पूछा है आपने। एक्चुअली जब भी हम कोई ट्रीटमेंट करते हैं स्किन में, सो हम काउंसलिंग करते हैं। पहली चीज़ वो होती है जो पेशेंट चाहता है और एक पेशेंट को क्या चीज़ नीडेड है और what he wants.
हम्म
सो उसके बीच में हम एक कॉल लेते हैं पेशेंट से डिस्कस करके, क्योंकि कभी कभी बजट भी एक इशू होता है, कभी कभी कुछ फोबियाज भी होते हैं, तो सबको, जैसे कुछ लोगों को नॉन इन्वेजिव ही कराना है तो नॉन इन्वेजिव प्रोसीजर जिसमें नीडल का प्रयोग नहीं होगा, हम वो भी करते हैं।
हम्म हम्म जी। हम्म।
तो इस तरीके से पेशेंट और डॉक्टर के बीच में, एंड कभी कभी डॉक्टर को लगता है कि जैसे कि कॉन्फिडेंस हैम्पर हो रहा है या कुछ हो रहा है, तब कराना ज़रूरी लगता है, तो फिर डॉक्टर उन्हें एक्सप्लेन करता है और फिर कॉल लिया जाता है।
तो मतलब हमें ये चीज़ समझनी चाहिए कि हम खुद से डिसीजन ना लें, ओवर the counter कोई दवाई ना लें, और अगर कोई भी ऐसी समस्या लगती है तो डॉक्टर के पास जाएं और काउंसलिंग होगी, प्रॉपरली समझाया जाएगा कि ये ट्रीटमेंट है तो क्यों है।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ जी, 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 हाँ जी,
एक आपने शुरू में हम जब बात कर रहे थे आपने बताया था एंटी एजिंग के लिए बहुत सारे ट्रीटमेंट्स हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
एक तो होता है रिंकल्स को रोका जाए, एजिंग प्रोसेस को रोका जाए, और दूसरा ये कि जिनको हो गए हैं तो क्या उसे रिवर्स किया जा सकता है?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
मैं दोनों प्रश्नों का जवाब चाहूंगी।
हाँ जी। <laughs> सी, रिंकल्स, ये भी बहुत अच्छा सवाल था क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स ये जानना चाहते हैं।
<laughs> जी।
रिंकल्स जो होते हैं डायनेमिक और स्टैटिक होते हैं। एक डायनेमिक होते हैं रिंकल्स जब आप मूव कर रहे होते हो, जैसे आप आईब्रोज उठाते हो तो माथे पे लकीर आती है, या दोनों आईब्रोज को बीच में लाते हो तो फ्राउन बोलते हैं, जिससे ये दो लाइनें आती हैं, या जब आप स्माइल करते हो तो आंखों के पास जो लाइन्स आती हैं उनको क्रोज फीट बोलते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। क्रोज फीट्स।
सो इन सभी लाइनों का FDA approved toxin जो हम डालते हैं, बोटॉक्स टॉक्सिन होता है, वो मसल को रिलैक्स कर देता है, तो जिसकी वजह से वो लाइन नहीं होती। जैसे कुछ लोगों की हो चुकी होती है उनको रिवर्स कर देते हैं, बट कुछ लोगों की बिना मूवमेंट पे जो स्टैटिक लाइंस, जैसे अगर कोई भी एक्सप्रेशन नहीं दे रहे हैं और वो लाइन डीप हो गई है, तब फिर उनको इस चीज़ से नहीं, जो ये मसल रिलैक्सेंट से नहीं, बट उसके और भी इलाज हैं, जैसे उसके फाइन फिलर्स आते हैं, हम वो डाल के उनको बिल्कुल ख़त्म करा जा सकता है।
डॉक्टर साहब, हम काफ़ी लोगों से बात करते हैं तो वो ये कहते हैं कि नहीं, natural beauty is a natural beauty and it should come from within.
हाँ जी, यस,
अगर हम हेल्दी हैं तो हम अच्छे दिखेंगे।
हाँ जी।
इस बात से आप कितना इत्तेफाक करते
ये पूरी कॉल पेशेंट, देखिए एज एन इंडिविजुअल हमें पूरा अधिकार है कि हम अपनी बॉडी पे क्या करना चाहे, ठीक है, एंड एज अ डॉक्टर हम उनको गाइड करेंगे कि राइट चीज़ क्या है, बट ये बहुत ही पर्सनल चीज़ है एंड कुछ लोग अगेंस्ट भी हैं कि नहीं उनको नेचुरली दिखना है, तो उसके भी कई सारे इलाज हैं, उसके कई सारे लेज़र्स आते हैं जिसमें हम कोई भी नीडल या कोई भी इंजरी ना देते हुए हम सेफली आपको कर सकते हैं। कुछ लोग लेज़र भी नहीं लेना चाहते हैं तो उनके लिए लाइट प्रोसीजर्स है, कुछ लोग लाइट भी नहीं लेना चाहते तो उनके लिए क्रीम्स हैं। बट अगर आपको कुछ अचीव करना है, सी नेचुरली तो आप बहुत अच्छे लग रहे हैं, बट अगर आप सोच रहे हैं कि मैं इस एज में ऐसा दिखूं तो कुछ तो करना पड़ेगा।
हैं? डॉक्टर साहब, आपने बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ को ट्रीट किया है, ये हमें पता है।
हाँ जी, हाँ जी,
आप बहुत सारे फेमस सेलिब्रिटीज़ हैं जो आपसे ट्रीटमेंट करा चुके हैं, नाम हम नहीं लेंगे यहाँ पर, लेकिन हैं। और बहुत सारे नॉर्मल भी लोग होंगे जो एक नॉर्मल रूटीन में, तो ये एक आम धारणा है कि सेलिब्रिटीज़ का प्रोफेशन है ऐसा, क्योंकि उन्हें ऐसा दिखना है, उनका काम ऐसा है तो वो कराएंगे।
हम्म, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी।
पर आपके एक्सपीरियंस से आपको जैसे एक एवरेज नॉर्मल लोग हैं जो नॉर्मल रूटीन ऑफिस गोअर है या होम मेकर है, वो कितना आते हैं और कितना कॉन्शियस होते हैं, कितना अवेयर होते हैं आपसे ट्रीटमेंट कराने के लिए, वो थोड़ा एक्सपीरियंस बताइए।
हम्म। मैं देख रहा हूँ जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है एंड सोशल मीडिया में अवेयरनेस बढ़ रही है, लोग इस बारे में लाइक अब स्टिग्मा नहीं रहा है कि लोग इलाज भी करवा रहे होते हैं तो अपनी फ़ोटो डाल रहे होते हैं।
जी जी।
अब आजकल आजकल हाँ, सोशल मीडिया के कारण आजकल मेरे ख्याल से इतनी अवेयरनेस है कि सबको पता होता है।
आजकल सोशल मीडिया के कारण <laughs> जी
आजकल पेशेंट्स जब आते हैं मेरे पास पहले पूछते थे क्या कराना है, अब वो बताते हैं कि मेरे को ये ट्रीटमेंट कराना है।
ये कराना है, या कुछ दिखाते होंगे ये फोटो ऐसा बना दीजिए, ऐसा भी होता है सब?
होता है, लेकिन मैं उसको फेस स्कल्पटिंग बोलते हैं, लेकिन मैं जनरली वो नहीं करता हूँ। मेरा वो मानना है कि हर एक इंसान बहुत खूबसूरत है एंड हम उसी का बेस्ट वर्जन उसको दे।
जी जी
थोड़ा बहुत चीज़ें होती हैं हम वो सही कर देते हैं, उसमें फेस स्कल्पटिंग में होता है जिसमें हम आईब्रो लिफ्ट से लेके, हाँ, हाँ जी, हाँ जी,
जी, मैं वही कहना चाह रही थी कि आपने ये शब्द यूज़ किया फेस स्कल्पटिंग, तो ऐसा लगता है जैसे कोई स्कल्पचर की बात करते हैं तो उसमें पूरी तरह से आप अपने हिसाब से उसको बना देते हैं, तो क्यों कुछ ऐसा ही है क्या ये फेस स्कल्पटिंग?
हाँ, इसमें एक्चुअली बहुत जैसे इंपॉर्टेंट फीचर्स हमारे nose, lips, cheeks, chin, jaw line, हम सब में चेंजेस ला सकते हैं ताकि आप आपके बेस्ट वर्जन दिखे, ठीक है।
इसके बारे में बताइए। हम्म हम्म
एंड ये जो टेम्पल्स होते हैं, जो फोरहेड के किनारे वाला हिस्सा कभी कभी काफ़ी फीमेल्स में अब अंदर चला जाता है, जिसकी वजह से आईलिड ड्रूप करने लगते हैं, हम उनको उठा सकते हैं, आईब्रोज को उठा सकते हैं, आई के कॉर्नर को ऊपर किया जा सकता है जिससे और फीमेल सुंदर लगती हैं, प्रॉपर चीक्स दिया जा सकता है, कॉन्टोर दिया जा सकता है, नोज़ को पतला करा जा सकता है, नोज़ के आसपास वाली लाइन या जो होठों से जो लाइन जिसको मैरियोनेट लाइन बोलते हैं, जिसको ड्रूपिंग बोलते हैं, वो फिक्स करी जा सकती है।
हम्म हम्म। अच्छा।
जिनकी चिन छोटी है उनको चिन प्रॉपर शेप दिया जा सकता है। एंड एक्चुअली जिसको जो रिक्वायर्ड हो, मैंने कई बार देखा है कि बहुत यंग, जैसे 25 साल का भी एक लड़के को मैंने ट्रीट किया था, एंड ट्रीट करते ही जैसे ही उसने अपना चेहरा देखा, so and he was so happy, he was crying and उसने मुझे हग किया। तो मुझे ये एक्चुअली एक छोटी सी चीज़ प्रोसीजर अगर आपको इतनी बड़ी खुशी दे सकता है, एंड ये ट्रीटमेंट नॉन सर्जिकल है, आपको कोई एनेस्थीसिया के अंदर नहीं जाना है, सर्जरी का है।
जी।
एंड इसकी सबसे खास बात है कि रिवर्सिबल है। कल को आप आओ कि अगर मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही, 2 मिनट के अंदर हम वो हटा देंगे।
अच्छा। ओके, वो रिवर्स किया जा सकता है।
हाँ जी, रिवर्स किया जा सकता है।
अच्छा, इसकी मेंटेनेंस के बारे में बताइए डॉक्टर साहब।
ये अगर आप हर चीज़ स्कल्प्ट कराएंगे तो ऑब्वियसली ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव प्रोसीजर है, बट आजकल हमारे पास कई सारे ब्रांड्स आ गए हैं।
हम्म।
जैसे अगर हम अमेरिकन नहीं कोरियन ब्रांड्स भी लेते हैं तो वो हर आम से आम आदमी भी इसको अफोर्डेबल है।
अफोर्डेबल है। ओके।
हाँ जी, बट ये स्टिल अफोर्डेबल है, बट थोड़ा एक्सपेंसिव है।
जी।
आजकल जैसे मैं लेटेस्ट जो कर रहा हूँ वो कैनुला से कर रहा हूँ, जिसमें कि नीडल भी नहीं यूज़ करते। कैनुला होती है जिसमें आगे ब्लंट टिप होती है, तो सिर्फ एक एंट्री पॉइंट बना के एक पॉइंट से हम पेशेंट को कुछ फील ही नहीं होता, एंड जो रिजल्ट्स आते हैं वो बहुत खुश होते हैं उनसे।
अच्छा। हम्म। और किस age group, starting age group में ये किया जा सकता है?
लोग तो बहुत यंग से करवा रहे हैं, लेकिन मेरे पास बहुत यंग आते हैं पेशेंट, लेकिन मैंने सी लोग मेरे पास आप यकीन नहीं मानेंगे 14 साल 13 साल में, क्योंकि इंटरनेट के जहाँ फ़ायदे हैं वहाँ नुकसान भी हैं, क्योंकि हर बच्चा कंपेयर करने लगता है अपनी लाइफ।
हम्म। बच्चों में भी कर सकते हैं? जी। बिल्कुल जी।
सो वो चाहते हैं, बट हम लोग ने अपने क्लिनिक में एक बनाया हुआ है कि 25 से नीचे हम नहीं करेंगे, अनटिल अनलेस कोई ऐसी कंडीशन है जिसमें उनको पूरा कॉन्फिडेंस हैम्पर हो रहा है या बहुत ही कोई मेजर रिक्वायरमेंट है, तब हम करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। हम्म।
अदरवाइज हम 25 से ऊपर में करते हैं, एंड फिर उसकी कोई एज लिमिट नहीं है।
जी, मतलब मैच्योर हो जाए, उसको समझ में आए कि इसको कैसे हैंडल करना है, तभी आप इसको परफॉर्म करते हैं।
Yeah, yes yes yes,
तो बहुत सारी बातें हमने आज जानी Dr. Amit Bhasin से, जो डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, कॉस्मेटोलॉजिस्ट हैं, और आज हमारे साथ इस कार्यक्रम में स्टूडियो में रहे। तो निश्चित तौर पर हमारे बहुत सारे श्रोता जो इस कार्यक्रम से जुड़े हैं वो लाभान्वित हुए होंगे। हमें भी बहुत अच्छा लगा।
thank you so much, thank you.
Thank you so much. अभी आप डर्मेटोलॉजिस्ट और कॉस्मेटोलॉजिस्ट Dr. Amit Bhasin से ली गई भेंटवार्ता सुन रहे थे। विषय था नवीनतम तकनीकों से सौंदर्य वृद्धि।
आइए सुनते हैं एक भेंटवार्ता। विषय है आपातकाल स्थिति में प्राथमिक चिकित्सा। हमारे विशेषज्ञ हैं Dr. Piyush Ranjan. आप प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, नई दिल्ली में।
डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि फर्स्ट एड क्या होती है?
जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, फर्स्ट एड यानी प्राथमिक उपचार, जो पहली सहायता उसको मिलती है, यह कहीं भी हो सकती है, अस्पताल में, अस्पताल के बाहर, सड़क पे, कहीं भी।
डॉक्टर साहब, कोई भी आम व्यक्ति जो है वो क्या प्राथमिक उपचार दे सकता है?
हाँ, बिल्कुल दे सकता है, लेकिन ये उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि या तो उसने कोई ट्रेनिंग करी हो छोटी। आजकल जो गवर्नमेंट हमारी है, Ministry of Health and Family Welfare, एक एक दिन की फर्स्ट एड की ट्रेनिंग कई जगहों पे करा रही हैं। तो उसका मतलब ये नहीं कि आप डॉक्टर बन जा रहे हो, पर जैसा कहा जाता है कि कुछ भी इमरजेंसी हो, चाहे हार्ट अटैक हो, स्ट्रोक हो, चाहे आपको एक्सीडेंट हो, हमें कहाँ ले जाना है? हॉस्पिटल ले जाना है। पर हमारे देश में जो दूरी है और जो समय ज़ाया होता है इसमें, इस वजह से काफ़ी लोगों की डेथ हो जाती है। तो उस समय का हम किस तरह से उपयोग करें बिना किसी गैजेट के, बिना किसी टेस्ट के, उस चीज को करने के लिए कोई भी आम आदमी कर सकता है। होना क्या चाहिए, उसका इंटेंट होना चाहिए वो मदद करने।
डॉक्टर साहब, आपने कहा ट्रेनिंग देते हैं या प्रशिक्षण देते हैं, किस तरह का ट्रेनिंग होती है?
ये प्रशिक्षण जो मिनिस्ट्री कराती है वो एक दिन का होता है, 8 घंटे हम कह सकते हैं। उस पर कुछ लेक्चर्स होते हैं जिसमें सारे इमरजेंसीज को कवर करने की कोशिश की जाती है। अगर कॉमन कहें, जैसे सबसे ज़्यादा मृत्यु होती है हमारी हार्ट अटैक से, इस्केमिक हार्ट डिजीज, स्ट्रोक हो गया, उसके बाद ट्रॉमा हो गई, चोट जो होते हैं, उसके छोटे टॉपिक जैसे डॉग बाइट, स्नेक बाइट, जल जाना, इन सब चीज़ों पर छोटे लेक्चर्स होते हैं। और फिर कुछ हम हैंड्स ऑन जो स्किल्स है वो भी इम्पार्ट करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि CPR, उसमें वो माउथ टू माउथ ब्रेथ वाला नहीं करते, हम करते हैं COLS, compression only life support. फिर हाथ कट जाए तो उसमें बैंडेजिंग कैसे करनी है, हाथ पैर टूट जाए तो उसमें स्प्लिंट कैसे लगाना है, किस तरह से विक्टिम को बिना स्पाइन इंजरी बढ़े हुए, क्योंकि अगर किसी को पार्शियल इंजरी हुई है, हम गलत तरीके से अगर ले जाते हैं, हमें तो लगता है मदद कर रहे हैं, पर उस गलत तरीके से ले जाने की वजह से वो कंप्लीट इंजरी हो सकती है और शायद चारों हाथ पैर काम ना करें, तो वो भी बहुत जरूरी है ले जाना। और कहाँ ले जाना ये भी जरूरी होती है। अक्सर हम देखते हैं सड़क किनारे कोई एक्सीडेंट हुआ, हम सीधा उसको ऑटो रिक्शा में किसी तरह डालते हैं और किसी नजदीक हॉस्पिटल लेके चले जाते हैं, ये ना सोचते हुए कि यहाँ क्या सुविधाएं हैं और क्या नहीं है। तो फिर हम दर दर ठोकरे खा के फिर सही जगह पहुंचते हैं।
जी।
तो इसका भी एक आइडिया होना चाहिए कि किस तरह के अस्पताल में किनको ले जाना चाहिए जल्दी से।
डॉक्टर साहब, आपने ट्रेनिंग के विषय में हमें बताया, अगर कोई व्यक्ति करना चाहे तो वो किस तरह कहाँ संपर्क कर सकता है? अगर हम अपनी दिल्ली की बात करें या आसपास किसी भी इलाके में।
जी, दिल्ली में तो खास करके यह काफ़ी अच्छे से चल रहा है। तो इसमें अगर वो कोई ग्रुप के साथ संपर्क करे, मिनिस्ट्री को चिट्ठी लिख के DGHS में खास करके, तो यह पॉसिबल है। और कोविड में थोड़ा ये रुक सा गया था, अब फिर हम पूरे जी।
जी हाँ, क्योंकि पब्लिक गैदरिंग अलाउ नहीं है। डॉक्टर साहब, अक्सर ये भी देखने में आया है कि लोग एक्सीडेंट होने के दौरान मदद करने में थोड़ा झिझकते हैं, तो इस झिझक को किस तरह दूर किया जा सकता है ताकि लोगों को परेशानी ना हो? और
इसके लिए जो हमारे कोर्ट हैं उन्होंने बड़ा अच्छा एक ऑर्डर निकाला है, गुड समारिटन लॉ कहते हैं उसे। उसमें कहा गया है कि आप अगर किसी को हेल्प करते हो, सिर्फ आपने कुछ नहीं करा, आपने फर्स्ट एड भी नहीं दिया, आप अगर टाइम पे हॉस्पिटल पहुंचा देते हो तो आपसे पूछताछ नहीं की जाएगी, आपको परेशान बेवजह नहीं की जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर जैसा आपने बताया इच्छा शक्ति है और थोड़ी हमारी ट्रेनिंग है तो हम हेल्प भी कर सकते हैं।
डॉक्टर साहब, कई बार होता ही है कि पीड़ित व्यक्ति को लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, थोड़ा दुविधा में रहते हैं कि इनको हॉस्पिटल ले जाया जाए या फर्स्ट एड दी जाए। इस विषय में आप क्या बताना
देखिए, हमारा उद्देश्य है कि मरीज को या विक्टिम को फर्स्ट एड ले जाए किसी भी बीमारी में, लेकिन वो जो समय है उसमें अगर हम कुछ कर पाए तो अच्छी बात है। एक दो कंडीशंस ऐसे हैं जैसे खाते वक्त कुछ चीज ऐसी फंस गई गले में, बहुत बड़ा सा एक बोलस आपने लिया और फंस गया और अब सांस नहीं आ रही, आदमी बोल नहीं पा रहा, यानी वो अटक गया है रास्ते में। कोई व्यक्ति अगर नहीं बोल पा रहा है तो समझना चाहिए बहुत ही सीरियस है, क्योंकि उसके रास्ते में या तो कोई रुकावट है या फिर बहुत ही सीरियस है वो। तो उस स्थिति में हम एक तरीका होता है जिसमें मुट्ठी को बंद करके छाती के ठीक नीचे उसको झुका के विक्टिम को जोर से थ्रस्ट लगाते हैं, जोर डालते हैं तो वो बाहर आ जाता है। तो वैसी स्थिति में आपको जो करना है वही करना है, आप हॉस्पिटल जाके फायदा नहीं है।
जी।
या फिर जैसे हार्ट रुक गई हो, हार्ट अटैक के बाद जो कार्डियक अरेस्ट हो गई, रुक गई है, रुक जाए, तो आपको उस व्यक्ति को अस्पताल ले जाने का कोई मतलब नहीं है।
हृदय गति रुक जाए। जी।
अगर आप वहां पे उसको रिवाइव कर सकते हैं अपनी ट्रेनिंग अनुसार, या आप एम्बुलेंस या ट्रेंड जो पर्सन है उनको बुलाइए तो ही फायदा है।
हम्म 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 हम्म
बाकी सब स्थिति में आप हॉस्पिटल ले जाइए।
हम्म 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 हम्म
हाथ टूट गया है, आप रास्ते में ही स्प्लिंट लगा सकते हैं, किसी भी फट्टे को, कोई लकड़ी का डंडा जो कि ये दो जॉइंट को क्रॉस करे उसको आप बांध सकते हैं तो पेन कम हो जाती है, आसपास की जो सराउंडिंग जो नर्व्स वगैरह होती हैं उसको डैमेज कम होती है।
हम्म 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 हम्म।
तो ये सब रास्ते में भी किया जा सकता है।
ये सब चीज़ें डॉक्टर साहब आप कहना चाह रहे हैं मददगार साबित हो सकती हैं।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, आमतौर पे घर के अंदर और घर के बाहर कौन कौन सी कॉमन स्थितियां होती हैं?
जैसे घर के अंदर मैंने जो बताया चोकिंग जिसे कहते हैं, वो गले में खाने के रास्ते में जब जो खाते हैं उसको खाने के रास्ते से जाना चाहिए, लेकिन कभी वो सांस के रास्ते में भी चला जाता है, खास करके हम बात कर रहे हो तो हमने सबने एक्सपीरियंस किया होगा थोड़ी बहुत खांसी होती है, तो वो खांसी होती है उस चीज को बाहर निकालने के लिए बॉडी का रिस्पॉन्स।
जी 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 जी
लेकिन अगर बोलस इतना बड़ा हो और वो अटक जाए पूरी तरह से तो ये मैकेनिज्म भी काम नहीं करती। तो क्या होता है, ऑक्सीजन अंदर जा नहीं पाता। तो एक मैं सुनने वालों को बताना चाहूंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि कोई व्यक्ति अगर बात कर रहा है, इसका मतलब बात करने के लिए जो हवा बाहर आ रही है जिस रास्ते से, उसको हम एयरवे कहते हैं, जो नाक और मुंह से शुरू होकर फेफड़ों तक हवा ले जाती है। तो अगर हम बात करने के लिए हवा बाहर आ सकती है तो ऑक्सीजन भी जा रहा होगा, यानी ये रास्ता क्लियर है। तो कोई भी सीरियस विक्टिम अगर आता है, मरीज किसी भी तरह का, अगर वो बात कर पा रहा है तो हम तात्कालिक रूप से कह सकते हैं कि ऑक्सीजन भी शरीर में जा रही है और फेफड़ा अगर सही काम कर रहा है तो यानी गैस एक्सचेंज भी अच्छे से हो रही है, यानी कि ऑक्सीजन जो है अब वातावरण से हमने ऑक्सीजन लेके हमारे शरीर ने अब उसको ब्लड में डाल दिया ताकि वो जगह जगह जा सके, हमारे ब्रेन में भी जा सके, ताकि हम चीजों को सुन सकें, बोल सकें। तो कोई व्यक्ति सिंपल अगर वो बता पा रहा है कि मेरा नाम ये है, ये हुआ था, उस समय में 10 मिनट बाद क्या होगा कह नहीं सकते, बट उस समय में उसका लंग, उसका जो हार्ट का जो फंक्शन है और ब्रेन ठीक काम कर रहा है।
ओ,
एक मिर्गी के दौरे बोलते हैं, पड़ते हैं, तो उसमें आमतौर पे लोग क्या करते हैं कि चम्मच डालते हैं, उंगली डालते हैं।
जी।
वो इसलिए डालते हैं कि उनको लगता है कि जीभ पलट जाएगी तो दिक्कत होगी। ये सोच सही है कि पलट जाए जीभ तो दिक्कत होती है, खास करके एक बेहोश मरीज में।
व्यक्ति को
तो उसमें, लेकिन तरीका गलत है उसको रोकने का। सबसे अच्छा तरीका, एक करवट लिटा दें, खास करके बाईं करवट आप लिटा दें तो जीभ जो है पीछे नहीं जाएगी, वो बाहर को लटक जाएगी और आपका एयरवे जो है वो खुला रहेगा। और जो हाथ पैर हिलते हैं उसको रोकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। ज्यादातर जो दौरे होते हैं वो अपने आप रुक जाते हैं, ना रुके अस्पताल का रुख कीजिए, रुक भी गए तो भी सेटल होने के बाद हॉस्पिटल ले जा सकते हैं। तीसरी होती है किसी को दम्मा होता है, उनको अटैक आ गया, तो ज्यादातर अगर घर में तो उनको पता होता है कि ये पेशेंट है, इनके इनहेलर्स होते हैं, जो दवाइयां होती हैं वो दें। वो विक्टिम बैठना पसंद करते हैं, लेटना नहीं पसंद करते, तो आपको समझना चाहिए कि अटैक है दम्मे का, तो उसको हम उसी तरह से केयर। तो घर में आसान होता है, बट यही विक्टिम बाहर होता है, पता लगाना मुश्किल होता है इनको हुआ क्या है, सांस में इतनी तकलीफ क्यों हो रही है। फिर आती है स्ट्रोक, खास करके ठंड के दिनों में बुजुर्गों में डेथ का बड़ा कॉमन कारण है। बीपी अचानक शूट कर जाती है कई बार, कई बार नसें ब्लॉक हो जाती हैं। तो अगर आप देखेंगे तो वो फेस जो है उसमें एसिमेट्री आ जाती है। आप अगर लिप्स को देखेंगे तो आपको एक तरफ का टेढ़ा दिख सकता है, हाथ पैर जो उस तरफ के काम नहीं कर सकते हैं, वीक हो जाते हैं। अगर हम कहें उंगली को पकड़ो नहीं हो रहा, चल नहीं पा रहे। और स्पीच जो होती है, बात करने में दिक्कत होती है, जैसे मैं बात कर रहा हूँ क्लियरली वैसी आवाज आएगी, इस तरह से आवाज आएगी, तो हमें समझना चाहिए ये स्ट्रोक है, जल्दी हॉस्पिटल ले जाना है, क्योंकि एक तरह के स्ट्रोक में अगर हम जल्दी ले जाते हैं तो जो क्लॉट जमा है उसको रिवर्स किया जा सकता है। और इसके अलावा जो सबसे कॉमन कारण डेथ का वो हार्ट अटैक। उनको रीअश्योर करते हुए, समझाते हुए हम धीरे धीरे चला के या हो सके तो उठा के गाड़ी में लेके आके हॉस्पिटल को ला सकते हैं।
कई बार ये होता है कि हाथ पैर जलने की घर में अक्सर इस तरह के इंसिडेंट्स हो जाते हैं, ऐसी अवस्था में हमें किस तरह फर्स्ट एड देना चाहिए?
जी बिल्कुल, अगर कहीं भी जलता है, छोटा सा एरिया अगर इन्वॉल्व है जलने का, तो हमें कुछ नहीं करना चाहिए। हमें कम से कम 20 मिनट जो है पानी के नीचे रखें तो फायदा होगा। लोग कह सकते हैं कि और कम क्यों नहीं, कम में भी हमारा हाथ ठंडा हो जाएगा। लेकिन अगर मैं कहना चाहूंगा सुनने वालों को कि अगर हमने कभी अगर अंडा छीला हो या आलू को पील ऑफ किया हो तो हमें पता होगा जो जब वो छिलका हम हटा रहे होते हैं तो ठंडा होता है आलू पानी में डालने के बाद, लेकिन फिर अंदर गर्म पाया जाता है। तो उसी तरह से हमारे अंदर वो फिर गर्मी रहती है, तो थोड़ा ज्यादा देर तक हमें पानी में करना चाहिए। और जो फफोले अगर बन गए तो समझिए ये सुपरफिशियल बर्न है, इससे ज्यादा दिक्कत आएगी नहीं, उसको फोड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि फिर वहां एक रॉ एरिया बन जाएगा, उसको ड्रेस करते रहना पड़ेगा आपको। फफोला ठीक है, वो अपने आप फट जाए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अगर बड़ा एरिया इन्वॉल्व है तो हम उसको धो नहीं सकते टैप वाटर में, तो हम रैप करेंगे कोई कॉटन के कपड़े में भिगो के और हम हॉस्पिटल की ओर जाएंगे। और रही बात मलहम की, कुछ जो अवेलेबल है लगाने की, छोटा है जहां हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं तो आपने लगा दी, कोई बात नहीं। और अगर फेस में बर्न है वो थोड़ी ज्यादा इमरजेंसी होती है, क्योंकि सांस के रास्ते में अगर बर्न थोड़ा भी हो जाए तो सूजन आके सांस में तकलीफ आ सकती है। पता कैसे चले, हमें फेस में जला हुआ दिख सकता है, और दाढ़ी या बाल आपको जले दिख सकते हैं, और अगर कोई थूके तो काले काले जो है पदार्थ वो बाहर आ सकते हैं थूक के साथ, और मुंह में भी कालापन दिख सकता है अंदर को। तो ये सब लक्षण है कि अंदर जला है, that's an emergency.
Doctor साहब, कई बार ऐसे आपने बाहर की आपातकालीन स्थितियों के बारे में देखा गया है कि लोगों की कार या किसी वजह से दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं और उनके हाथ पैर क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, इस अवस्था में किस प्रकार प्राथमिक उपचार दिया जा सकता है?
जी, हम ये बताते हैं कि अगर आपके किसी के हाथ में भी चोट लगी हो या पैर में ब्लीडिंग भी हो रही हो, तब भी हमें जो मैंने बताया एयरवे को देखना चाहिए। हमें पूछना चाहिए नाम क्या है सामने जाके विक्टिम के। अगर वो नाम बोल पा रहा है या कुछ भी बोल पा रहा है ढंग से, आपके क्वेश्चन को आंसर कर रहा है, इसका मतलब ब्लीडिंग इतनी ज्यादा नहीं हुई कि ब्रेन तक असर हो, अभी भी ऑक्सीजन जारी ब्रेन को, तो हमें थोड़ा रीअश्योरेंस मिलता है। तो फिर हम क्या करते हैं, कोई भी ब्लीडिंग को हम प्रेशर से रोक सकते हैं। ज्यादातर हम, जैसे मैं एक सर्जन हूँ, ऑपरेशन में भी ब्लीडिंग ज्यादा होती है, पहला काम हम यही करते हैं कि प्रेशर डालते हैं उसको। हाँ, खाली हाथ से ना दबाएं, कुछ अगर ग्लव्स मिल जाए ठीक है, नहीं तो कोई भी ऐसी चीज एक बैरियर का यूज करें ताकि डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में ना आए। और अब दबा के 10 मिनट देख सकते हैं, अगर बंद नहीं होती तो दबा के ही हॉस्पिटल हमें ले जाना चाहिए।
डॉक्टर साहब, आपने हमें इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी और आप अपना कीमती वक्त ने निकाल के हमारे स्टूडियो आए, इसलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
अभी आप प्राथमिक चिकित्सा पर ली गई ये भेंटवार्ता सुन रहे थे। विशेषज्ञ थे doctor Piyush Ranjan, professor, department of medicine, AIIMS. आप इस कार्यक्रम में और क्या सुनना चाहते हैं, आप हमें लिख सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है healthairdelhi@gmail.com। इसी के साथ आज का ये कार्यक्रम समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए नमस्कार।